पोलो रादे रादे कभी कभी कोई कटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती है और मनुष्य उस आगात को अपने जीवन का केनर मान लेता है जो की गलत है क्या बविश्य मनुष्य की योजनाओं के आदार पर निर्मित होते हैं? नहीं इस परकार किसी उचे परवत पर शरुपर्दम चड़ने वाला वैक्ति उस परवत की तलाई पर बेटकर योजना बनाता है क्या वही योजना उसे परवत की चोटी तक पहुचा पाती है? नहीं पास्टव में वो जैसे जैसे उपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नहीं नहीं चुनोतिया नहीं नहीं विडमनाए नहीं अवरोध मिलते हैं परवत पर वो अपने अगले पत का निर्नाई करता है परवत पर उसे अपनी योजनाओं को बदलना पड़ता है उसे ये समझना पड़ता है कि परवत को अपने योग्य नहीं बना सकता लेकिन अपने आपको परवत के योग्य बना कर समस्या का समादान वो कर पाता है क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही होता है जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनोती को एक अवरोड को अपने जीवन का केंडर मान लेता है तब वो वैक्ति अपने ही जीवन की गती को रोक देता है इसा वैक्ति जीवन में ना सपल हो पाता है ना ही सुख से जीवन जी पाता है अर्थात जीवन अपने योगी बनाने के बदले स्वेम अपने आपको जीवन के योगी बनाना ही पैक्ति की सबसे बड़ी गल्ती है जीवन का हर शन निर्नाई का शन होता है तता पट्यक मार्ग पर किसी दूसरे मार्ग के बारे में कोई निर्नाई करना ही पड़ता है और हर निर्नाई का अपना अपना परवाव होता है आज किया गया निर्नाई बविश्य में सुक्व दुख खा कारन बनता है ना केवल अपने लिए बलकि अपने परिवार व भविश्व में आने वाली पीडियों पर भी अपना परवाव डालता है जब कोई दुविदा मन के सामने आती है तो मन वयाखुल हो जाता है अनिस्टे से बर जाता है निन्नई का वो शन युद बन जाता है और हमारा मन युद भूमी मनुष्यदारा लिये गए अधिक्तर निन्नई समस्या का समाधान करने के लिए नहीं बलकि मन को शांत करने के लिए होते हैं पर क्या कोई दोड़ते हुए बोजन कर सकता है नहीं जब वैक्ति दोड़ते हुए बोजन नहीं कर सकता तो फिर विचारों की जंग लड़ता हुआ हमारा मन कोई उचिर निन्नई कैसे ले सकता है जब हमारे मन में विचारों की ये गोडे देश लगाते हो एसे इस्तिती में हमारा मन कोई साई निर्नई नहीं लेबाईगा वास्टव में शांत मन से लिया गया निर्नाई ही सुकत बविश का निर्मोण करता है वो जो वैक्तिया शांत मन से निर्नाई करता है वो अपने बविश में दुखत निर्नाई के लिए उत्रडाई होता है बोलो रारे रारे बोलो रारे रारे